दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Newsmanthan में आपका स्वागत है। मैं हूं उर्मिलेश। राहुल गांधी की लोकसभा की सदस्यता क्यों खत्म हुई है, संविधान के वो कौन से प्रावधान थे जिनकी वजह से ऐसा हुआ, कोर्ट केस क्या है, इसके बारे में हमारे दर्शक आप सब अच्छी तरह जानते हैं। आपने पढ़ लिया होगा, टेलीविज़न पर देख भी लिया होगा। हालांकि टेलीविज़न अपने ढंग से ही कुछ चीज़ों को दिखाते हैं, पूरी कहानी नहीं बताते। लेकिन बिल्कुल संक्षेप में अपने आज के विषय पर आने से पहले मैं बता दूं कि गुजरात के सूरत के सीजीएम साहब यानी चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, उनके यहां से जो फैसला सुनाया गया कि राहुल गांधी कोलार यानी कर्नाटक में जो चुनाव के दौरान जो उन्होंने स्पीच दी थी उसकी वजह से अवमानना का केस जो था उसमें वो दोषी पाए गए और इसके कारण चूंकि सजा दो साल की थी इसलिए उनको संवैधानिक जो प्रावधान होता है 1951 के लोक प्रतिनिधित्व कानून के हिसाब से सेक्शन 8(3 उसके तहत उनकी मेंबरशिप चली गई। कोर्ट का फैसला आने, हालांकि 30 दिन का वक्त दिया गया था, लेकिन लोकसभा के सचिवालय ने बहुत कम समय रहते ही उन उसको तत्काल नोटिफाई किया। ठीक है, उसको कानूनी तौर पे, विधायी तौर पे कोई उसको चुनौती नहीं दी जा सकती है। लेकिन बड़े दिलचस्प वाकया उसके बाद सामने आया। अभी एक खबर चली रही थी कि लोकसभा ने नोटिफाई कर दिया है कि राहुल गांधी की मेंबरशिप गई, और उसी समय एक खबर आई, कल टेलीविजन चैनलों पर आपने भी देखा होगा कि केरल के वायनाड में बाई इलेक्शन कराने की तैयारी शुरू हो गई है। यानी लोकसभा, लोकसभा का जो उपचुनाव है केरल में, वहां पर जहां से राहुल गांधी चुने गए थे वहां पर तत्काल चुनाव कराया जाएगा जल्दी से जल्दी। अप्रैल के बारे में कहा जा रहा है, तो अप्रैल अगला ही महीना है, कुछ ही दिन के बाद। तो इतनी जल्दबाजी है। और दोस्तों, ये कई बार योजना, कई बार संयोग भी दिखाई देता है। अभी कुछ ही दिन पहले हम आप सुन रहे थे कि अगर लोकसभा के अंदर राहुल गांधी ने लंदन में दिए अपने भाषणों को उनसे इनकार नहीं किया या उन भाषणों के कारण जो भारत की छवि बिगड़ी है, सरकार की छवि बिगड़ी है, लोकतंत्र की जो छवि बिगड़ी है, उसके लिए माफी अगर नहीं मांगी तो उनकी सदस्यता चली जाएगी।
कुछ लोगों ने पहल भी की थी, तमाम तरह की चर्चाएँ थीं, लेकिन राजनीतिक पहल नहीं करनी पड़ी ज्यादा। उसके पहले ही विधायी तौर पे, कानूनी तौर पे ये सीजीएम कोर्ट का जो फैसला आया, आनन फानन में फिर संस्था चली गई। हम इस पर नहीं जाएँगे क्योंकि इस पर बहुत सारी बातें हो चुकी हैं। हम भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की प्रतिक्रिया पर जाएँगे, वो क्या कह रहे हैं। बड़ी दिलचस्प बात है। वो राहुल गांधी की सदस्यता जाने के लिए राहुल गांधी को ही जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेता कुछ वैसी ही बात कर रहे हैं जैसे किसी को कोई गोली मारे और कहे कि वो गोली मारते समय झुक क्यों नहीं गया, उसको गोली नहीं लगती। कमाल की बात है। अरे भाई, भारतीय जनता पार्टी के एक नेता जो कैबिनेट मंत्री थे गुजरात के पहले और अभी भी विधायक हैं, उन्होंने बाकायदे वहाँ पर मुकदमा दायर किया। कहाँ दायर किया? सूरत में। मामला कहाँ का था? कोलार का, कर्नाटक के। जाँच पड़ताल हुई कि नहीं हुई उस पर मैं नहीं जाऊँगा, वकीलों का काम है, लेकिन कोर्ट का फैसला आ गया। इस बीच में उन्होंने एक बार हाई कोर्ट में भी दायर किया था याचिका, अनुरोध किया था माननीय अदालत से कि उसको जो जो चल रहा है मामला सूरत में उसको स्थगित किया जाए, और वो हो भी गया था। फिर उन्होंने शुरू हुआ मामला। तो बड़े पेंच हैं इस मुकदमे में, लेकिन मैं उस पर भी नहीं जाऊँगा। मेरा यह कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता अब राहुल गांधी की सदस्यता को स्थगित खत्म कराने का जो उनका अभियान था, क्योंकि कोर्ट में तो वही गए। अरे भाई, इस देश में चुनाव के दौरान न जाने कितनी बार नेताओं के खिलाफ क्या-क्या नहीं कहा जाता रहा है। वो किसी को जर्सी गाय कह देते हैं, किसी देश की माननीय नेता को, इलेक्टेड, इलेक्टेड लीडर को, किसी को 40 या 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड कह देते हैं किसी की पत्नी को, कुछ भी कह देते हैं, लेकिन कुछ भी नहीं होता। लेकिन चुनाव के दौरान एक नेता ने कुछ बात कह दी, मैं, ये मेरा डिस्क्लेमर, मतलब मैं, मैं इस तरह की भाषा मैं स्वयं नहीं पसंद करता और मैं बिल्कुल मानता हूँ कि उन्हीं शब्दों को बेहतर ढंग से पेश किया जा सकता था जो संसदीय होते, जो अच्छे होते। लेकिन इसके आधार पर किसी बड़े नेता की संस्था को खत्म करना और अपने तमाम लोगों की, तमाम लोगों की न केवल सदस्यता बरकरार रखना बल्कि उनका प्रमोशन करना, उससे भी ज्यादा विभत्स शब्दों के लिए, उससे भी ज्यादा असंसदीय, अमर्यादित, गाली गलौज भरे, हिंसा, हिंसा, हिंसा से भरे शब्दों पर आप प्रमोशन दिलाते हो लोगों को। पोस्टरों पर तरह तरह की बातें लिखी रहती हैं। अभी दिल्ली में, देश की राजधानी में एक पोस्टर आया, Modi हटाओ देश बचाओ, इंदिरा हटाओ देश बचाओ, राजीव गांधी हटाओ देश बचाओ, मनमोहन सिंह हटाओ देश बचाओ, देवगौड़ा हटाओ देश बचाओ। कितने ऐसे पोस्टर अपने जीवन में आपने, हमने, सबने देखा है। नरसिंह राव हटाओ, वाजपेयी हटाओ देश बचाओ, ये पोस्टर भरे पड़े, पड़े रहते थे दीवारों पर। एक जमाना आया जब दीवारों को गंदा करने पर दंड भी प्रावधान किया गया। वो सब ठीक है, जमाना बदलता है, कानून भी नए आते हैं, लेकिन आप ये कैसे कह कह सकते हैं कि इनको हटाओ देश बचाओ ये कोई गैर कानूनी है, असंवैधानिक है? लेकिन इस पोस्टर पर ही, इस पोस्टर पर चार लोगों की गिरफ्तारी हो गई, जिसमें दो प्रिंटर हैं, दो छापने वाले हैं। तो ये इस दौर में ये सब भी हो रहा है। और इसके अलावा BJP के नेता एक और बड़ी दिलचस्प बात कह रहे हैं, अब जिस पर आप हंसिए या रोइए, जो भी चाहे आप कर लीजिए, वो ये कह रहे हैं कि ये ओबीसी का अपमान है। अच्छा, थोड़ी देर के लिए चलो मान लिया पीलू Modi इस देश में थे, वो भी Modi सरनेम लिखते थे, सरनेम नहीं कहिए, टाइटल या उपनाम कहिए। सैयद Modi थे, वो तो हिंदू वर्ण व्यवस्था में नहीं आएंगे क्योंकि वो मुस्लिम थे। पीलू Modi साहब भी पारसी थे, लेकिन Modi उपनाम था, Modi उनका टाइटल था। अनेक ऐसे टाइटल हैं, हिंदू वर्ण व्यवस्था जो है उसमें भी अनेक ऐसे समुदाय हैं जो इस तरह के टाइटल यूज करते हैं, शर्मा, सिन्हा। लेकिन ये समुदाय हैं, जाति हैं या नहीं है, ये समाजशास्त्रीय विषय है। बहरहाल ये कोर्ट और समाजशास्त्र के बीच के जो रिश्ते हैं उस पर हम नहीं जाएंगे। हमारा कहना है कि भारतीय जनता पार्टी का ये जो बयान है वो बड़ा दिलचस्प है। इसको मैं पढ़ के सुनाता हूं ताकि बिल्कुल वाक्य दर वाक्य, शब्द सर शब्द दर शब्द बिल्कुल वही रहे। जगत प्रकाश नड्डा साहब वो ये कहते हैं कि राहुल गांधी का अहंकार बहुत बड़ा और समझ बहुत छोटी है। अपने राजनीतिक लाभ के लिए उन्होंने पूरे ओबीसी समाज का अपमान किया। याद रखिए शब्द, पूरे ओबीसी समाज का अपमान किया। उन्हें चोर कहा। समाज और कोर्ट के द्वारा बार-बार समझाने और माफी मांगने के विकल्प को भी उन्होंने नजरअंदाज किया और लगातार ओबीसी समाज की भावना को ठेस पहुंचाई। अब मेरा यह कहना है कि ओबीसी समाज की ये चिंता, ये उसकी तरफ से जो एक उसके लिए जो दरिया दिली जो दिखा रही है भारतीय जनता पार्टी, ये क्या महज चुनावी शगुफा है? क्योंकि ओबीसी कम्युनिटी को लेकर, पिछड़े वर्ग को लेकर भारतीय जनता पार्टी या उसकी, उसका पूर्व अवतार जनसंघ ने आखिर किया क्या है?
मंडल आयोग की रिपोर्ट जो जो ओबीसी के लिए बहुत महत्वपूर्ण रही है, वो जिन दिनों सरकारी अलमारियों में कैद थी, क्या भारतीय जनता पार्टी या जनसंघ के नेताओं ने कभी भी कभी भी कोई एक मेमोरेंडम उस समय के प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को दिया? कभी भी दिया क्या कि भाई इसको लागू किया जाए, इसको अलमारी से निकाला जाए, इसका इंप्लीमेंटेशन हो? कभी कोई धरना प्रदर्शन, कोई कार्रवाई जनसंघ के या BJP के किसी नेता या किसी संगठन ने कभी भी मंडल आयोग की रिपोर्ट लागू करने के लिए किया? और वीपी सिंह ने अगस्त 1990 में जब सरकारी अलमारी से निकाल करके और मंडल आयोग की सिफारिशों में से 40 सिफारिशों में से एक सिफारिश यानी आरक्षण की सिफारिश को लागू करने का ऐलान कर दिया, तब भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही थी? भारतीय जनता पार्टी उस समय किस रोल में थी? पटना से लेकर दिल्ली तक उसके समर्थक और उसके कार्यकर्ता मंडल आयोग की रिपोर्ट पर क्या बोलते थे, क्या कर रहे थे, मैंने अपनी आँखों से देखा है, क्योंकि उन दिनों नवभारत टाइम्स का मैं एक रिपोर्टर था और मैंने गली में, सड़क पर, दफ्तरों में और दफ्तरों के सामने क्या होता था इसको रिपोर्ट किया है। ओबीसी के इंटरेस्ट उस समय कहां थे? नड्डा साहब, भारतीय जनता पार्टी के आदरणीय नेता। और अब आप कह रहे हैं कि ओबीसी का अपमान कर दिया है कांग्रेस ने। अरे कांग्रेस ने तो अभी अभी, मैं कांग्रेस की तमाम अनेक नीतियों की आलोचना करता रहा हूं और करूंगा और आज भी कर रहा हूं, लेकिन ओबीसी कम्युनिटी का तो अभी कांग्रेस ने अपने रायपुर महाधिवेशन में उन्होंने ओबीसी कम्युनिटी का तो सम्मान किया है। उन्होंने 50% रिजर्वेशन ब्लॉक कमेटी से लेकर और कांग्रेस वर्किंग कमेटी यानी टॉप कमेटी तक देने का ऐलान किया है। यही नहीं, उन्होंने देश में ओबीसी मंत्रालय बनाने का ऐलान किया है। यही नहीं, उन्होंने महिलाओं के राजनीतिक आरक्षण में एससी एसटी ओबीसी की महिलाओं के लिए कोटा विद इन कोटा की बात की है। और आप कह रहे हैं कि अपमान कर दिया। तो क्या केवल नजर 2024 पर है ताकि ओबीसी को बताएं कि राहुल गांधी ने जो बयान दिया था वो ओबीसी के खिलाफ था? मैं किसी भी व्यक्ति के बारे में आपत्तिजनक भाषा में अगर कोई बयान देता है उसको मैं बिल्कुल अप्रूव नहीं करता, मैं बिल्कुल नहीं करता। लेकिन यह कहना कि ओबीसी कम्युनिटी का अपमान किया, यह हास्यास्पद है। इस पर आ, मैं अपनी कोई बात कहूं उससे बेहतर है कि देश के बहुत जाने माने इतिहासकार और आ, कई किताबों के लेखक, पहले अधिकारी रहे हैं, सेवानिवृत्ति के बाद लगातार वो लिख रहे हैं, सुभाष चंद्र कुशवाहा, उन्होंने नड्डा साहब के इस कोट को कि अपमान किया है राहुल गांधी ने ओबीसी कम्युनिटी का, कुशवाहा साहब ने लिखा है कि आप सही कह रहे हैं हुजूर, ओबीसी स्कॉलरशिप बंद कर आप ओबीसी का सम्मान कर रहे हैं। क्वेश्चन मार्क। एक भी ओबीसी डीएम एसपी नियुक्त न कर आप सम्मान कर रहे हैं। नौकरियों से ओबीसी को बाहर कर आप सम्मान कर रहे हैं। एनएफएस एनएफएस तो गजब का सम्मान है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में सालों से बेरोजगार धक्के खा रहे हैं और कोर्ट ने भी माना कि आरक्षण का पालन नहीं हुआ है, तब भी आप सम्मान कर रहे हैं। पढ़ाई लिखाई की फीस बढ़ाकर, very important, very important point, ये इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से लेकर हर जगह हुआ है उत्तर प्रदेश में। पढ़ाई लिखाई की फीस बढ़ाकर और विश्वविद्यालय से पिछड़े वर्ग के बच्चों को घर भेजकर सम्मान कर रहे हैं। विश्वविद्यालयों में, खासकर केंद्रीय विश्वविद्यालयों में ओबीसी प्रोफेसरों की संख्या को न बढ़ने देने के फैसले का फैसला करके आप सम्मान कर रहे हैं। लेटरल एंट्री में ओबीसी नहीं, ये भी गजब का सम्मान कर रहे हैं। अकादमियों से ओबीसी को बाहर करना, ये तो संपूर्ण सम्मान है। गांव देहातों में ओबीसी के प्रति हिंसा और सुनवाई नहीं, ये भी सम्मान कर रहे हैं। अब समझ में नहीं आ रहा है कि इतना सम्मान हम ओढ़ें, बिछाएं या बांध कर कब्र में ले जाएं। ये सुभाष चंद्र कुशवाहा जो एक मशहूर लेखक हैं हिंदी के, उनकी टिप्पणी है जो सोशल मीडिया पर दिखाई पड़ी है। मैं, मैंने उनसे अभी बात की और उनसे पूछकर आपको ये सुना रहा हूं। बिल्कुल आखिर में आ, इस पूरी बहस के दौरान एक सवाल और उठ रहा है कि 2013 में राहुल गांधी ने उस समय की यूपीए सरकार, जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे, जो अध्यादेश आया था लिली थॉमस बनाम भारत सरकार के केस में सुप्रीम कोर्ट से, अगर जो वो मामला उस समय सामने आया उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए जो अध्यादेश सरकार ला रही थी, मनमोहन सिंह की सरकार, उसको राहुल गांधी जी ने सार्वजनिक तौर पे फाड़ा न होता, सरकार पर दबाव न बनाया होता और सरकार ने उस अध्यादेश को निरस्त न किया होता, यानी आगे न बढ़ाया होता, अध्यादेश को लागू करने से इनकार कर दिया सरकार ने राहुल गांधी के दबाव में आकर। ये सब अगर ना हुआ होता तो आज राहुल गांधी की मेंबरशिप नहीं जाती। उस समय लालू यादव की मेंबरशिप जा रही थी और चली गई क्योंकि अध्यादेश पारित नहीं हुआ, उसको लागू नहीं किया गया। तो ये बात भी आज उठ रही है और ये बात सही है, इसमें कोई दो राय नहीं। राहुल गांधी का वो कदम बिल्कुल गलत था, लेकिन राहुल गांधी के बारे में ये बात कहकर जरूर मैं अपनी बात खत्म करूंगा कि अतीत में उन्होंने कई गलतियां की हैं।
और इन गलतियों के पीछे उनके अधकचरे दिमाग के अनुभवीहीन, अनुभवहीन, घमंडी किस्म के एलिटिस्ट अप्रोच वाले उनके सलाहकार माने जाते रहे हैं, जिन्होंने उनसे इस तरह की गलतियाँ करवाई। मुझे आज भी याद है कि जब उन्होंने वो अध्यादेश फाड़ा था तो उनके बगल में कांग्रेस के एक बड़े नेता उस समय के, और आज भी बड़े नेता हैं, हालाँकि राजस्थान के पिछले दिनों विवाद के बाद उनकी हैसियत पार्टी में कम हो गई है, अजय माकन साहब वो मौजूद थे और भी कुछ नेता थे। तो बहुत सारे सलाहकारों की वजह से गलत सलत विचार आने के कारण राहुल गांधी अतीत में गलतियाँ करते रहे हैं। लेकिन हाल के वर्षों में जिस राजनीतिक पहल और ऊर्जा के साथ वो सामने आए हैं, आज वो निस्संदेह विपक्ष की एक बड़ी ताकत के रूप में, एक बड़े केंद्र के रूप में इमर्ज किए हैं। और हो न हो सत्ता पक्ष के लिए ये बात नागवार गुजर रही है। और मुझे लगता है दोस्तों, आगे के जो डेवलपमेंट्स हैं उन पर नज़र रखने की ज़रूरत है कि किस तरह अपने देश की डेमोक्रेसी को वाकई वाकई उसको ख़त्म किया जा रहा है, उसको तहस नहस किया जा रहा है, मूल्यों का ह्रास हो रहा है। और इसमें मैं समझता हूं कि जितनी संस्थाएं हमारे देश की हैं, चाहे वो संवैधानिक संस्थाएं हों या प्रशासनिक समस्याएं हों या सामाजिक संस्थाएं हों, सबको देखने की ज़रूरत है, निगरानी रखने की ज़रूरत है और ज़रूरत के हिसाब से पहल करने की ज़रूरत है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।